शंता भाई इसको एक बार ना समझना ये इंसुलेंट रिजिस्टन्स जो चीज़े ज़्यादा बोली नहीं जाती इसके बारे में चर्चा कम होते हैं टाइपडी वर्ड तो बड़ा फेमस हो गया लेकिन इंसुलेंट के बारे में कम बोला गया है यो समझ लोग आज की डीट का पाहराना वजन का जादा होना इस लोग पर इतना जरूरी है फोकस करना जब तक हमें किसी चीज़ का exact नुकसान पता नहीं होता हम उसके लिए serious नहीं होते हैं बस इस एक बात को समझो knowledge is the key to liberation पैर में काटा गड़ा है दर्द नहीं हुरा भी लेकिन वह जहर बनाता जा है जब तक आप उसको देखोगे निकालोगे थोड़ी इसी तरह हम blood test के रिपोर्ट पर dependent रहते हैं एकिन वह रिपोर्ट कई बार 80% और गंके खतम होने पर आती है तब हम संजीर होते हैं इसके लिए तब तक काम खतम हो चुका है लेकिन बोड़ी ऐसा शांदा सिस्टम है इंडीकेटर देती है जब कार में इंडीकेटर रहता है हैंδग ऑन और तो आप नीचे कर लेते हो इंडीकेटर रहते हैं इंजिनरनल कम है तो आप उसको ठीक कर लेते हो यह आपका ध्यान बिल्कुल नहीं देगी और यही एक मात्र प्रॉपटी है आपके पास ध्यान से सुनना आपके पास अपने श्रीर के लावा दूसरी कोई चीज नहीं जो परमेनट रहेगी मरने तक यही रहेगी लाखों करूडल का कमाल लेकिं यह बैट पे आ गया किसी काम का पैसा नहीं रहेगा आपके सामने सारे इस पैसों से मजे करेंगे और आप बैट पे लेटे होगी इसलिए इस श्रीर का ध्यान देखे खुद का कमाया पैसा खुद नहीं बोगा तो भाई आप तो क्या बने खुद का कमाया पैसा खुद ही नहीं बोगा तो सिर्फ आप एक तिजोरियों जिसमें पैसा पड़ा एकर यूज दूसरा करता है तिजोरिय नहीं यूज करती तो तिजोरिय नहीं बनना खाने वाले बनना वो खाने के लिए ये के बड़ी काम करती है तो उसका ध्यान दखे त्यांकिश सुमच प्यार से सुनने के लिए कर से फिर से मिलेंग तो हां दोस्तों आप भी अपने आपको तीजोरी मत बनाएं और ज्यान वर्दक जनकारी के लिए इस नवार प्रकॉल जरूर करें और इस हमारे कमुनिटी से जुड़ कर देखिए क्या फायदा है हेल्द, वेल्द और माइंडशेट एक साथ मिलेगा आपको थैंक यू सो मच